सुबह सुबह की भागम भाग में हम रोज़ रोज़ सोचते कि आज नाश्ते में ऐसा क्या बनाएँ। ऐसा नाश्ता बनाए कि जल्दी भी बन जाए, टेस्टी भी हो और सबको घर में पसंद भी आए। तो इसके लिए आज मैं लेकर आई हूँ एकदम नई रेसिपी। आज हम नाश्ता बनाने जा रहे हैं गेहूँ के आटे से और आलू के साथ। तो ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा और बच्चों से लेकर बड़ों तक को घर में बहुत पसंद आएगा। चलिए अब हम झटपट से नाश्ता बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेंगे हम एक मिक्सिंग बाउल और इसके अंदर लेंगे डेढ़ कप गेहूँ का आटा। आटा वही जिससे कि हम रोज़ रोटी पराठे बनाते हैं ना, वही वाला। और दो उबले हुए आलूओं को मैंने मैश करके लिया है और इसे आटे के साथ मैं मिक्स कर दूँगी। आलू हमें अच्छे से मैश कर कर लेना चाहे तो आप ग्रेट कर कर भी डाल सकते हैं। अब हम डालेंगे इसके अंदर दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसके बाद डालेंगे हम एक चम्मच, आधी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। मिर्च आप आपके स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। वन फोर टी स्पून डाला है हल्दी पाउडर, आधी चम्मच डाला है जीरा, वन फोर टी स्पून डाला है गरम मसाला। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। साथ में ही डालेंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया खूब सारा और दो चम्मच डाला है मैंने मोज़रेला चीज़। अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो इसके बिना भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो हम इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब हम इसका डो तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें डो तैयार करना है। डो हमें तैयार करना है जैसे कि हम रोज़ रोटी बना देना और सॉफ्ट डो उसी तरीके का। थोड़ा सा तेल लगाकर मैं इस आटे को और अच्छे से चिकना कर लूँगी। और ये देखिए हमारा आटा लगकर तैयार हो गया। अब हम इसे सेट करने के लिए नहीं रखेंगे, हम जल्दबाजी में नाश्ता बना रहे हैं, इसलिए हम इसी तरीके से डायरेक्ट बना रहे हैं। दो लोहे बनाएँगे हम बड़े साइज़ के। और ये देखिए दोनों लोहे बन गए। अब हम लेंगे सूखा आटा और चकला और बेलन। सूखे आटे में एक लोहे को लपेट लेंगे और बेलन की सहायता से चकले के ऊपर बेल लेंगे। अब हमें ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, चकले के साइज़ का बेलना है, थोड़ा मोटा ही रखना है। और ये देखिए इस तरह से मैंने इसे बेल लिया। अब इसके शेप के ऊपर बिल्कुल ध्यान न दें। और ये देखिए रोटी बिल्कुल तैयार हो गई है। हमने इसे मोटा ही बेला है। अब हम इसके आइट साइड के किनारों को कट कर लेंगे और इसे हम स्क्वायर शेप में पहले काटेंगे, उसके बाद हम स्क्वायर शेप में नाश्ते को बना रहे हैं। अगर आप चाहे तो कटोरी या गिलास से भी इसको गोल शेप में काट सकते हैं, जैसा भी आप पसंद करते हैं आप अपनी पसंद के अनुसार इसे काट सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से मैंने फटाफट से काट लिया है। और देखिए इसके जो किनारे हैं ना हम उसे निकाल लेंगे, बाकी के आटे के साथ मिक्स कर कर इसे भी हम बेल लेंगे, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाएगा। और देखिए कितनी आसानी से नाश्ता निकल रहा है, देखने से ही पता चला कितना परफेक्ट और कितनी जल्दी बनकर ये नाश्ता तैयार हो। इसी तरीके से मैं अगले राउंड का भी नाश्ता इसी तरीके से बना लूँगी। और ये देखिए कितनी फटाफट से हमारा सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया। देखिए सारा नाश्ता बनकर तैयार है। अब मैंने एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था।
तीन बड़े चम्मच मैंने डाला है तेल, आप चाहे तो इसे तवे के ऊपर भी सेक सकते हैं। तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसके अंदर डालेंगे इस तरह से नाश्ते को और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। बहुत जल्दी से ये अच्छे से फ्राई हो जाता है, बहुत ही कम समय लगता है और ज़्यादा तेल भी नहीं लेगा क्योंकि हमने इसे बनाया आटे से और सोडा कुछ नहीं डाला है। बिना सोडे के हम बना रहे हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनेगा ये नाश्ता। इस तरह से अलट पलट करते हुए हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और देखिए कितना बढ़िया कलर आया, नाश्ता फ्राई हो चुका है। अब हम इसे इसी तरीके का चाहिए तो हम इसे निकाल लेंगे। और ये देखिए सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। और अब हम इसे सर्व करेंगे इमली की चटनी और टोमेटो केचप के साथ। आप चाहे तो इसे हरे धनिया की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, दही के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है। और देखिए कितने कम समय में ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। मात्र दस मिनट में हमने पूरे परिवार के लिए इस तरह का नाश्ता बना सकते हैं। देखिए मैं पास से तोड़कर बता रही हूँ, ऊपर से क्रिस्पी बना है और अंदर से सॉफ्ट बना है। है ना आसान सी रेसिपी और कमाल की रेसिपी। और ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ता बना है, देखने से ही पता चल रहा है। तो इस तरह के नाश्ते को आप एक बार ज़रूर बनाएं और अपने बच्चों और बड़ों को घर में ज़रूर खिलाएं। इस नाश्ते को आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, चाय के साथ snacks में भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरह के नाश्ते की रेसिपी को आप एक बार बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रहे। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।